Good morning everyone. Today is twenty first of December और डे है मंडे। आज हम करेंगे एक्सरसाइज 15.2 का question number third and question number four, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। हम पढ़ रहे हैं 15 चैप्टर ज्योमेट्री, पेज नंबर है 105। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है count the number of triangle rectangle square in the figure given below. ठीक है, तो आपने क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे ट्राइंगल्स लिखा है देखिए, और रेक्टेंगल भी बना हुआ है और स्क्वायर भी बना है। आपने काउंट करने हैं हर एक फिगर में कि कितने ट्राइंगल है, कितने स्क्वायर है, कितने रेक्टेंगल है। सबसे पहले मैं आपको ट्राइंगल के बारे में बता दूँ। ट्राइंगल की जिसकी थ्री साइड्स होती है, जिसके कि तीन वर्टिसेस होते हैं। और रेक्टेंगल की अगर हम बात करें तो रेक्टेंगल की फोर साइड्स होती है, लेकिन इसमें एक खास बात यह है कि इसकी अपोजिट साइड ही इक्वल होती है। ठीक है, अपोजिट साइड ही इक्वल होती है। अगर मैं बोलूँ कि क्या एक स्क्वायर जो वो एक रेक्टेंगल हो सकता है, तो स्क्वायर जो वो एक रेक्टेंगल हो सकता है, क्योंकि स्क्वायर की सभी साइड्स इक्वल होती है। लेकिन अगर रेक्टेंगल की डेफिनेशन देखें तो अपोजिट साइड इक्वल होती है, लेकिन अगर हम स्क्वायर में देखें तो उसकी भी तो अपोजिट साइड इक्वल है, इसलिए स्क्वायर को हम रेक्टेंगल बोल सकते हैं। आ, मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको ये यहाँ पे आज यूज़ होने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम स्क्वायर की बात करें तो उसकी जो वो फोर साइड सभी साइड इक्वल होती है और बीच वाले सभी एंगल जो वो 90 डिग्री के होते हैं। रेक्टेंगल में भी सभी एंगल जो वो 90 डिग्री के होते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप काउंट करिए कि ट्राइंगल कितने हैं। तो ट्राइंगल आप देख सकते हैं, फर्स्ट ट्राइंगल ऐसे बन रहा है। ठीक है, मैं एक दो बता देता हूँ, बाकी आपने खुद जो वो चेक करने हैं। एक यहाँ पे ट्राइंगल बन रहा है, ठीक है, एक जो वो यहाँ पे आप इस ट्राइंगल को भी देख सकते हैं, एक इस ट्राइंगल को भी देख सकते हैं, एक ए वाला ट्राइंगल भी देख सकते हैं, ए वाला भी, कई सारे ट्राइंगल है। ठीक है, अगर आप इस ट्राइंगल को देखें तो ए भी एक ट्राइंगल बन रहा है। ठीक है, तो ए भी एक ट्राइंगल बन रहा है और कई सारे जो वो यहाँ पे ट्राइंगल बन रहे हैं। अगर मैं इस ट्राइंगल की बात करूँ, इस, इसकी मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी ट्राइंगल बन रहा है। ठीक है, तो यहाँ ऐसे जो वो कई सारे ट्राइंगल बन रहे हैं। इन ट्राइंगल को आप अच्छे से देखें, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया है ट्राइंगल जो वो फोर्टीन है, तो आप यहाँ पे देखें कि फोर्टीन जो वो कैसे कैसे बन रहे हैं। और रेक्टेंगल की अगर हम बात करें तो रेक्टेंगल में आपने कैसे चेक करना है। रेक्टेंगल में देखिए, पहली बात तो रेक्टेंगल जो है वो अपोजिट साइड इक्वल होंगी और उसमें जो है वो स्क्वायर भी आ सकता है। लेकिन यहाँ पे अगर इन्होंने, अगर रेक्टेंगल की ही हम बात करेंगे, जैसे कि अपोजिट साइड इक्वल होनी चाहिए, क्योंकि स्क्वायर जो वो अलग है तो अलग अलग लिखते हैं इनको। तो रेक्टेंगल में हम लोग देखेंगे, जैसे कि यहाँ पे ए वाला एक रेक्टेंगल बन रहा है, क्योंकि ये वाली साइड्स और ए वाली साइड अपोजिट है, इक्वल है, ए वाली और इसके इक्वल है। ठीक है, और एक ए वाला भी एक रेक्टेंगल बन रहा है, इसको अगर आप ध्यान से देखेंगे, और ए वाला एक रेक्टेंगल बन रहा है, एक ए रेक्टेंगल बन रहा है, और एक बड़े वाला जो वो पूरा रेक्टेंगल बन रहा है। अगर आप दूसरी साइड से देखें तो यहाँ पर भी एक रेक्टेंगल बन रहा है, यहाँ पर भी, और एक बीच में एक रेक्टेंगल अब बन रहा है। ठीक है, तो ऐसे करके अगर हम देखें तो टेन रेक्टेंगल बन रहे हैं।
अगर हम रेक्टेंगल और दोनों को काउंट कर दें, रेक्टेंगल और स्क्वायर, क्योंकि एक स्क्वायर भी रेक्टेंगल हो सकता है, तो यहाँ पे एटीन होगा, ठीक है, लेकिन आप टेन नहीं लिखें। तो बात करते हैं स्क्वायर की, तो स्क्वायर कितने हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्वायर कितने हैं। स्क्वायर देखिए यहाँ पर एक स्क्वायर है, यहाँ पर एक स्क्वायर है, वैसे थ्री ऊपर है तो थ्री नीचे है, एक ये बड़े वाला स्क्वायर बना है, एक यहाँ पर स्क्वायर बना है, तो ऐसे करके कई सारे स्क्वायर हैं। तो कितने स्क्वायर हैं यहाँ पे, एट स्क्वायर है, आप यहाँ पे देख लें। तो वैसे ही रेक्टेंगल ट्रायंगल का चेक करें यहाँ पे, और वैसे ही यहाँ पे आगे वाली फिगर में जो वो रेक्टेंगल, जैसे कि इस फिगर में देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ट्रायंगल इसने बोला है, तो ट्रायंगल तो यहाँ पे कोई भी एक ट्रायंगल नहीं है, कोई भी ट्रायंगल हमें नहीं दिख रहा है। लेकिन अगर हम रेक्टेंगल की बात करें तो ए वाला एक रेक्टेंगल के जैसे बन रहा है, ए वाला भी एक रेक्टेंगल है, ए वाला भी एक रेक्टेंगल है, तो रेक्टेंगल तो बहुत सारे हैं लेकिन ट्रायंगल तो एक भी नहीं है। अगर इसमें आ जाएं तो इसमें ट्रायंगल देखते हैं तो इसमें एक ट्रायंगल तो ये है, एक हमारा ए ट्रायंगल है, एक ये बड़े वाला, इनको मिला करके ये ट्रायंगल बन गया। और अगर हम हाँ, नीचे भी जो वो यहाँ पे छोटे छोटे ट्रायंगल आपको दिख रहे हैं, इन सबको आपने चेक करना है। अगर हम स्क्वायर की बात करें तो यहाँ पे बीच में एक स्क्वायर दिख रहा है, तो ऐसे आपने जो वो चेक करना है। रेक्टेंगल स्क्वायर तो यहाँ पे लिख दिए हैं, लेकिन आप प्रैक्टिस करें घर में, इनको चेक करिए। फोर्थ क्वेश्चन है, given are the diameter of a circle, find the radius one has done for you. ठीक है, एक जो वो यहाँ पे आपके लिए दिया हुआ है, और बाकी आपकी प्रैक्टिस के लिए आपने जो वो सॉल्व करना है। आपको बताया सर्कल का एक सेंटर होता है और सेंटर से जो रेडियस होता है वो सभी जगह इक्वल होता है। अगर मैं दो रेडियस की बात करूं तो अगर मैं ऐसे मिला दूं इस लाइन को तो इसको बोलते हैं डायमीटर। तो रेडियस अगर फाइव है तो डायमीटर टेन हो जाएगा, मतलब कि फाइव और फाइव, क्योंकि रेडियस तो सभी जगह बराबर होता है, जैसे ओ से पी तक या ओ से क्यू तक जो वो फाइव फाइव ही होगा। अगर रेडियस का रेडियस से हमने डायमीटर निकालना है तो उसका दो गुना करना पड़ेगा, टू टाइम्स करना पड़ेगा। अगर डायमीटर से हमने रेडियस निकालना है तो उसका हाफ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे डायमीटर से रेडियस निकालना है हमने तो एट का हाफ होता है फोर, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर, ट्वेल्व का हाफ होता है सिक्स, यहाँ पे आ जाएगा सिक्स, फोर्टीन का होता है सेवन, सेवन आ जाएगा। लेकिन आपने जो वो जैसे यहाँ पे लिखा है वैसे ही आपने सॉल्व करना है। हाफ, हाफ का मतलब वैसे यही है कि आपने जो वो डिवाइड करना है टू से, जैसे कि एट अगर मैं हाफ से मल्टीप्लाई करूँ वन अपॉइंट टू, अगर इसको मैं ऐसे बोल सकता हूँ कि एट जो वो टू से डिवाइड हो गया, क्योंकि एट नीचे है, एट अपॉइंट टू का मतलब ही ये है कि डिवाइड हो रहा है, और eight multiply one upon two का मतलब भी यही है कि एट का हाफ हम लोग कर रहे हैं। तो एट डिवाइडेड बाई टू का मतलब वही है कि हाफ कर रहे हैं। तो एट डिवाइडेड बाई टू, तो ठीक टू का टेबल पढ़ना स्टार्ट करिए एट तक, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, तो फोर आ रहा है, फोर पर आ रहा है तो फोर लिखिए। वैसे ही ट्वेल्व को टू से करिए, फोर्टीन को टू से करिए, फोर ट्वेंटी एट को टू से करिए और इनको फिलअप करिए, बुक में ही फिलअप करें। जो क्वेश्चन नंबर फोर है इसको आप फिर कॉपी पे कर लें और बाकी जो क्वेश्चन नंबर थ्री है इसको इसको बुक में ही फिल करें। ओके, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। Okay, thank you.